अब अगला शेर देखते हैं। न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे। देखिए यहाँ पर एक बिंब बन रहा है, एक चित्र बन रहा है। न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, जैसे पाँवों से पेट लोग ढकते हैं उकड़ू बैठ जाते हैं। न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए। अरे खुदा नहीं न सही, खुदा नहीं न सही, आदमी का ख्वाब सही, कोई हसीन नज़ारा है, कोई हसीन नज़ारा तो है नज़र के लिए। न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए। अरे खुदा नहीं न सही, आदमी का ख्वाब सही, कोई हसीन नज़ारा तो है नज़र के लिए। शब्दार्थ देखें, ढकना मतलब छिपाना, सफ़र यात्रा, मुनासिब अनुकूल उपयुक्त, खुदा ईश्वर, ख्वाब सपना, हसीन सुंदर, नज़ारा दृश्य, नज़र माने देखना। भारतीय जनता की परिस्थितियों के साथ समझौतावादी सोच को कवि ने उजागर किया है। हमारे यहाँ के लोग कितने समझौतावादी होते हैं, तो जैसे न हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे से कवि का क्या आशय है। इस देश के लोग परिस्थिति से समझौता कर जीवन यापन करने में समर्थ हैं। चाहे कितनी भी कठिनाई क्यों न आए, कितनी भी गरीबी क्यों न झेलना पड़े, विषम परिस्थिति में भी हमारे यहाँ के लोग समझौतावादी होते हैं। वे अप, कभी अपने अभावों का रोना नहीं रोते। उन्हें अपने लिए कमीज न मिली तो अधिकारों के लिए संघर्ष नहीं करते कि मुझे कमी कमीज होनी चाहिए। रोटी, कपड़ा और मकान जो प्राथमिक आवश्यकता है व्यक्ति की, अगर कपड़ा नहीं मिला है तो कपड़ा पहनना तो उनके अधिकार में आता है, तो उसके लिए कभी ये विद्रोह नहीं करते। उन्हें पहनने के लिए कमीज न मिले तो अधिकारों के लिए वे संघर्ष नहीं करते, अपितु वे अपने पैरों को मोड़कर अपना पेट ढकने की कोशिश करते हैं। उनकी सीधाई का फायदा शासक वर्ग जो है वो आसानी से उठा लेता है। वे भोली भाली भारतीय जनता को स्वार्थ साधना के सर्वथा अनुकूल समझते हैं कि ये बहुत हमारे स्वार्थ के लिए, हमारी स्वार्थ साधना के लिए ये बहुत अनुकूल है भारतीय जनता। बड़े सहज हैं, बड़े सीधे हैं।
खुदा नहीं न सही, आदमी का ख्वाब सही। ये कवि क्यों ऐसा कहना चाहता है? कवि ने ख्वाब को उचित कहा है, क्योंकि इस देश के लोग धार्मिक प्रवृत्ति के कारण ईश्वर की मर्जी पर विश्वास करते हैं। यदि ईश्वर सुख नहीं देना चाहता तो कोई शिकवा शिकायत नहीं। वे अपने स्वप्न में सुखी जीवन का एहसास कर लेंगे। खुदा नहीं न सही, आदमी का ख्वाब तो सही। ये सपनों में ही जी लेते हैं, सपनों में ही आ, खुशी का अनुभव कर लेते हैं। कोई हसीन नज़ारा तो है नज़र के लिए। कवि ने इसलिए कहा कि ख्वाबों, ख्यालों और सपनों का जो संसार है यथार्थ से ज़्यादा सुखद होता है। आप स्वप्न देखते रहिए, खुश रहिए, पर जब यथार्थ के धरातल पर आप आएंगे तो सारा सुख जो है वो रफू चक्कर हो जाएगा, उड़ जाएगा, समाप्त हो जाएगा। अतः स्वयं को खुश रखने के लिए वो सुखद स्वप्न को एक नज़र देखकर चैन से, सुकून से जीवन व्यतीत कर सकें। इस अंश में कवि ने भारतीय जनता के समझौतावादी दृष्टिकोण पर चिंता व्यक्त की है। कवि को बड़ी चिंता है कि हमारे देश के लोग जो हैं इतने समझौतावादी हैं, अपने छोटे से छोटे अधिकार के लिए भी ये कभी संघर्ष नहीं करते। ये जो पाँवों से पेट ढक लेंगे, माने पाँवों से पेट ढकना, यह बिंब अत्यंत मार्मिक और मनोहारी बन पड़ा है। अगला शेर देखें। वे मुतमईन हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकता, वे मुतमईन हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए। अरे तेरा निजाम है सिलदे जुबान शायर की, तेरा निजाम है सिलदे जुबान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए। वे मुतमईन हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकता, वे मुतमईन हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए, तेरा निजाम है सिलदे जुबान शायर की, तेरा निजाम है सिलदे जुबान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए। शब्दार्थ देख लें। मुतमईन माने विश्वस्त, आश्वस्त, इत्मीनान से, बेकरार बेचैन व्याकुल, निजाम शासक, जुबान आवाज, शायर कवि, एहतियात सावधानी, बहर गजल का कोई शेर या छंद, सिल दे, बंद कर दे। तेरा निजाम है, सिल दे जुबान शायर की। कवि दुष्यंत जी को लगता है कि राजनैतिक और सामाजिक क्षेत्र में फैली बुराइयों, भ्रष्टाचार आदि के साथ रह रह कर जनता अब इनकी आदि हो गई है। वास्तव में अब जनता जो है इस तरह की आदि हो चुकी है कि जाही विधि राखे राम वाही विधि रही है। इस स्थिति में जनता पहुंच गई है। कवि जो है बड़ा चिंतित होता है। वे मुतमईन है कि पत्थर पिघल नहीं सकता। कवि ने किस पत्थर को न पिघलने की बात कही है? कवि ने शासक वर्ग, राजनीतिज्ञ रूपी जो पत्थर है उनके न पिघलने की बात कही है। अर्थात शासक वर्ग का दिल पत्थर की तरह कठोर होता है। वे मुतमईन हैं कि पत्थर पिघल नहीं सकता। उन्हें जरूरतमंद देशवासियों के कष्ट और उनकी परेशानियों का एहसास नहीं है। शासक वर्ग स्वार्थी होकर सिर्फ शोषण करना जानता है। और दूसरा भाव यह भी हो सकता है कि वे मुतमईन हैं, पत्थर पिघल नहीं सकता। शासक वर्ग को यह भरोसा हो चुका है कि पत्थर, ये जो आम जनता है, ये नहीं पिघलेगी, इनमें क्रांति नहीं आएगी, ये कभी सोच नहीं पाएंगे। तो जो शासक वर्ग है स्वार्थी होकर के इनका शोषण करता रहता है, वो निरंतर शोषण करते रहेंगे। लेकिन रचनाकार जो है कवि अपने दायित्व का निर्वहन करते हुए यहाँ पर शायर कहता है, कवि कहता है कि मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए। ये जो कवि की बेकरारी है, ये शोषित देशवासियों के लिए सत्ताधारियों के विरुद्ध आवाज़ उठाने के लिए है। <clears throat> लोगों के जनजीवन और देश की परिस्थितियों में बदलाव लाने के लिए ये सोई हुई जनता और स्वार्थी शोषक वर्ग को जगाने के लिए कवि आक्रोशित और बेकरार है। मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए। आगे कवि कहता है, तेरा निजाम है, तेरा राज्य है, तेरा शासन है, अरे सिल दे जुबान शायर की। तू शायर की जुबान को सिल सकता है, बंद कर सकता है। शासक वर्ग अपनी शक्ति का गलत प्रयोग करके किसी की जबान पर ताला लगा सकता है।
बोलने पर पाबंदी लगा सकता है। इसीलिए शायर कहता है कि ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए, इस छंद लेखन के लिए गज़ल लिखने में सावधानी बरतने की ज़रूरत है। वह अपनी आवाज़ बुलंद तो करे, परंतु सावधानी पूर्वक, कहीं ऐसा न हो कि सत्तासीन लोग उसकी आवाज़ जनता तक पहुंचने ही न दें। सत्ता जो है अपने खिलाफ विद्रोह का स्वर नहीं सुनना चाहती। यहाँ पर कवि का जो प्रगतिवादी दृष्टिकोण है प्रकट हुआ है। भाषा में प्रवाह, ओजगुण, गजल की प्रकृति के अनुसार उर्दू शब्दों का प्रचुर प्रयोग हुआ है और बड़ा सार्थक प्रयोग हुआ है। आगे कवि कहता है, जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, अरे मरें तो गैर की गलियों में गुलमोहर के लिए। गुलमोहर एक प्रकार का फूलदार वृक्ष आपने देखा होगा। तले माने नीचे, गलियों में, रास्तों में, गैर माने पराए। यहाँ पर कवि का भाव यह है कि वह अपने भारत देश रूपी उद्यान के वन वृक्ष लसित मनोहर गुलमोहर की छाया में ही जीना चाहता है और मृत्यु भी हो तो गुलमोहर के नीचे। गुलमोहर का भाव यही है कि मनुष्य जिए तो अपनी संस्कृत में निहित परोपकार समाज कल्याण के लिए जिए, ये प्रतीकार्थ है। समाज कल्याण ही हमारा धर्म होना चाहिए। मानव मूल्यों के संरक्षण के लिए ही व्यक्ति को जीना चाहिए। गुलमोहर सपनों के भारत का प्रतीक है। बड़ा खूबसूरत पौधा होता है, इसके फूल बहुत खूबसूरत होते हैं। कवि जो है भारत देश को बहुत खूबसूरती के साथ प्रकट करना चाहता है, ये प्रतीक है। कवि ऐसे भारत के लिए जीना चाहता है जो आदर्श है, मनोरम है, सुखद है। जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, अपने बगीचे में, अपने देश में खूबसूरत वातावरण में ही हम जिएं और मरें तो औरों की गलियों में गुलमोहर के लिए। यहाँ कवि जो है, मरें तो गैर की गलियों में गुलमोहर के लिए। अगर पराई गलियों में मुझे मरना पड़ा तो हम गुलमो अपने गुलमोहर में ही, हमारा जो गुलमोहर है, हमारा जो देश है, एक जो खूबसूरती है, उसी के नीचे हम अपनी मृत्यु का वर्ण करें। वो केवल भारत के लिए जीना चाहता है, आदर्श के लिए जीना चाहता है, जो अत्यंत मनोरम है और सुखद है। तो इस प्रकार इस गज़ल का जो प्रतिपाद्य है, रचनाकार ने लोगों को समाज में क्रांति के लिए प्रेरित करना चाहता है। कवि जो है वो राजनीतिक व्यवस्था से पूरी तरह निराश हो चुका है। यहाँ के लोग इतने दबे कुचले हैं कि वे मजबूरी की आखिरी हद तक चले जाते हैं, किंतु विद्रोह नहीं करते। बहुत बड़े समझौतावादी हैं, कष्ट सह लेंगे लेकिन विद्रोह करने की स्थिति में कभी नहीं आते। और रचनाकार बार-बार उसी विद्रोह की बात कर रहा है। वे तो हमारे यहाँ के लोग खुदा के नाम पर कुछ हसीन सपने अपने मन में पाले हुए हैं। उनके मन में यह बात दृढ़ हो चुकी है कि शासन में परिवर्तन नहीं हो सकता, जबकि रचनाकार जो है शोषित लोगों के मन में क्रांति की ज्वाला सुलगाना चाहता है। कवि का दृढ़ निश्चय है कि वह अधिकारों के लिए, सच्ची स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करता रहेगा। रचनाकार ने एक अन्य गजल में क्रांति का उद्घोष करते हुए लोगों का आह्वान किया है कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, अब हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। मेरे सीने न सही, मेरे सीने न सही, तेरे सीने में सही, अरे हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए।